नमस्कार, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Disha Agriculture के यूट्यूब चैनल पर। प्यारे विद्यार्थियों, आज आपके लिए पशुपालन यानी डेयरी साइंस की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर आया हूँ। I hope आपको ये प्रश्न बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। पसंद आएंगे इसलिए क्योंकि ये प्रश्न परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। आप अगर एग्रीकल्चर के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आपका ट्वेल्थ एजी हो, चाहे आपका बीएससी एजी हो, या फिर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप बिल्कुल सही प्लेटफॉर्म पर आ चुके हैं, क्योंकि Disha Agriculture Academy पर डेली चार से पाँच क्लासेस चलती रहती हैं। तो आप सभी से विनम्र रिक्वेस्ट है कि इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने दोस्तों के बीच में। आपके शेयर करने से अगर ज़्यादा विद्यार्थी क्लास में जुड़ते हैं तो हमें इससे मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए प्रॉपर क्लासेस आपको प्रोवाइड करा पाते हैं। तो प्लीज़ डियर विद्यार्थी, हमारी हाथ जोड़कर आपसे विनम्र निवेदन है कि सारे दोस्त अगर वास्तविक क्लास आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को कर देंगे लाइक, नए फ्रेंड चैनल को कर देंगे सब्सक्राइब, और जिसने शेयर ना किया तो प्लीज़ आप शेयर जरूर कर दें, ठीक है ना। स्टार्ट करेंगे क्लास को और पढ़ते हैं क्वेश्चंस को। गाइज इंपॉर्टेंट क्लास है, एक एक प्रश्न को आप अच्छे से नोट कर लेंगे और एक एक प्रश्न को अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। स्वागत है जो भी फ्रेंड्स अभी जुड़ रहे हैं, सभी को वेरी वेरी गुड इवनिंग हमारी तरफ से, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन प्रश्न है कि शाकाहारी मीट के नाम से किसको जानते हैं? शाकाहारी मीट के नाम से किसको जानते हैं? अरबी, मशरूम, कटहल या फिर कद्दू। डियर स्टूडेंट, शाकाहारी मीट के नाम से जानते मशरूम को। Option B will be right answer. Next, next प्रश्न है कि ब्राउन स्विस गाय का जो है मूल स्थान कहाँ पर है? जो ब्राउन स्विस गाय है इसका मूल स्थान कहाँ पर है? तो प्यारे बच्चों, ब्राउन स्विस जो गाय है इसका मूल स्थान की बात की जाए तो इसका मूल स्थान है कहाँ पे भाई? स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड। तो ब्राउन स्विस गाय का जो जन्म स्थान है वो स्विट्जरलैंड। बात की जाए हॉलैंड की, बात की जाए हॉलैंड की तो ये जो अपनी गाय होती है हॉलिस्टीन फ्रिजियन यानी एच एफ बोल सकते हैं, इस गाय का उत्पत्ति स्थान होता है हॉलैंड। और जो अपनी जर्सी गाय है इसका जर्सी द्वीप होता है इंग्लिश चैनल। और आयरशायर जो है इसका स्कॉटलैंड होता है, आयरशायर फ्रॉम स्कॉटलैंड। तो आयरशायर का होता है स्कॉटलैंड। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन है कि गाय की संकर किस्म है, यानी गाय की संकर नस्ल कौन सी है? जरसिंध है, जर्सी है, आयर सायर है, या फिर इनमें से कोई नहीं। डियर विद्यार्थी, राइट उत्तर क्या रहना चाहिए? जरसिंध, क्योंकि जर्सी और आयर सायर ये दोनों ही नस्लें गाय की विदेशी नस्लें होती हैं। कैसी होती हैं? विदेशी नस्लें। तो राइट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि जो जर्सी गाय है, ये जरसिंध जो गाय है, माफ कीजिए, जो, जो जरसिंध गाय है यह जर्सी इंडू, जर्सी इंटू सिंधी के क्रॉस से बनी है। तो जरसिंध गाय की संकर नस्ल है और यह जर्सी इंडू, जर्सी इंटू सिंधी के क्रॉस से बनाई गई है। तो जरसिंध बिल्कुल सही जवाब होगा। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तीन, तीन की तरफ। पशुओं में खुरपका यानी मुंहपका, जिसको अपन लोग बोलते हैं F M D, foot and mouth disease, यह किसके द्वारा होता है? तो यह होता है विषाणु यानी वायरस के द्वारा। Option number C will be right answer. Next प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। पशुओं में बधियाकरण करने का प्रमुख यंत्र है, भाई क्या है बताओ? पशुओं को बधिया करने का तो प्रमुख जो यंत्र की बात कर रहा है ना, ये है बर्डजो कैस्टेटर, ठीक है ना, बिल्कुल। प्यारे बच्चों, ट्रोकर एवं कैनुला से अगर किसी पशु के पेट में गैस एकत्रित हो जाती तो उसको क्या है, निकालने के काम में यूज में लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट प्रश्न है कि गाय के दूध का, गाय के दूध का आपेक्षिक घनत्व क्या है? गाय के दूध का आपेक्षिक घनत्व क्या है? तो गाय के दूध का जो आपेक्षिक घनत्व होता है one point zero two eight से one point zero three zero होता है। ये किस ऑप्शन में दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, तो B will be right answer है। जबकि थ्री टू वाला ये होता है भैंस का, थ्री टू वाला ये होता है भैंस का। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सभी लोग क्लास को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट प्रश्न है कि एन डी आर आई यानी राष्ट्रीय दुग्धशाला अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है करनाल यानी हरियाणा में, ठीक है। एक और प्रश्न आपके सामने है कि जो कृत्रिम योनि होती है उसका तापमान क्या होता है? प्यारे बच्चों, आर्टिफिशियल वेजाइना का तापमान क्या होता है? कृत्रिम योनि यानी आर्टिफिशियल वेजाइना, इसका तापमान क्या होता है? तो 40 degree will be right answer है। नेक्स्ट कि सांड के बीर का औसत पीएच क्या होता है बच्चों? सांड के बीर का जो पीएच वैल्यू है वो क्या है? तो 6.7, यहाँ पे सी बिल्कुल राइट आंसर है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्लीज़ भाई शेयर करना ना भूलें। जो भी फ्रेंड लेट से जुड़े हैं उनको भी हमारी तरफ से वेरी वेरी गुड इवनिंग।
गाय के पबासने की क्रिया में उत्तरदायी हार्मोन्स कौन सा है? प्यारे बच्चों, गाय के पबासने बोले तो जब गाय पबासने मतलब दूध उतार देती है थनों में, तो उस प्रोसेस को अपन लोग पबासना बोलते हैं। तो इसके लिए जिम्मेदार हार्मोन कौन सा है? ऑक्सीटोसिन। जबकि होल्डिंग अप, दुग्ध चढ़ाने के लिए जो जिम्मेदार होता है वो होता है एड्रेनलिन, एड्रेनलिन होता है। दुग्ध उतारने में सहायक होता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन और इसका प्रभाव पाँच से सात मिनट तक रहता है तथा दुग्ध दोहन का जो संपूर्ण कार्य वो इतने टाइम के अंतर्गत कर लेना चाहिए, यानी दुग्ध दुहाई का काम पाँच से सात मिनट में पूरा कर लेना चाहिए। नेक्स्ट है पेनिसिलिन, जो है ये क्या है? रोगाणुनाशक है, स्तंभक है, कृमिहारी या फिर एंटीबायोटिक। प्यारे बच्चों, यह एक जीवाणु नाशक है, यानी एंटीबायोटिक का काम करती है। नेक्स्ट नेक्स्ट है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय एवं गौ अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर स्थित है प्यारे विद्यार्थियों? ये स्थित है मथुरा में और ये बहुत वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में ये आता है प्रश्न। ठीक है भाई, बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। वो बकरी के समूह को क्या कहते हैं बच्चों? बकरी हो चाहे गाय हो या फिर भैंस हो, इन सभी के समूह को हर्ड बोला जाता है। क्या बोलते हैं? हर्ड। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। पशु के शरीर का भार ज्ञात करने का सूत्र क्या है? तो आप ऐसे ऐसे याद कर लो, पहला जो ए ऑप्शन है ये बिल्कुल सही है, पशु की लंबाई सेंटीमीटर में इंटू परिधि सेंटीमीटर अपान में जो वैल्यू दी रखी है सही है, तो A will be right answer है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें भाई प्लीज़, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थार पारकर गाय की एक नस्ल है जो कैसी नस्ल है? दुकाजी है, मतलब दो उद्देश्य को पूरा करती, अर्थात दूध व बारबाहन के लिए इसके जो नर पशु होते हैं। तो कुल मिला के बोलें तो प्यारे बच्चों, दुधारू में तो जो आती हैं हम लोग सब जानते हैं एस एस जी डी। क्या इसकी ट्रिक है बच्चों? एस एस जी और डी, मतलब साहिवाल, सिंधी, गिर और देवनी, ये चार ब्रीड्स ऐसी होती हैं जो दुधारू होती हैं। तो दुधारू पूछ रहा थार पारकर, हरियाणा, कांकरेज, ये कैसी होती है भाई? ये होती हैं दुकाजी नस्लें। राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। थार पारकर जो है यह दुकाजी नस्ल है। भदरवाह किसकी नस्ल है?
भदरबा, भदरबाह को आप सही से देखो एक बार, भदरबाह को तो भा और भा का मतलब हुआ भेड़, अर्थात यह एक भेड़ की नस्ल होती है। ठीक है भाई, प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। गाय की जो कॉक्सीजियल धमनी है इसका संबंध किससे होता है? प्यारे विद्यार्थियों, जो गाय की कॉक्सीजियल जो धमनी होती है इसका संबंध होता है नाड़ी गति से, यानी B options will be right. Next प्रश्न और है एक आखिरी प्रश्न कि पश्मीना प्राप्त हो, किया जाता है किससे प्राप्त होता है पश्मीना? भेड़ से, बकरी से, सुअर से या फिर गाय से? तो प्यारे बच्चों आप सभी लोग सही जवाब दे रहे हैं। बकरी की एक नस्ल होती कश्मीरी, तो बकरी की प्यारे बच्चों कश्मीरी नस्ल से जो है, कश्मीरी नस्ल से जो है पश्मीना ऊन प्राप्त होता है। ठीक है, और जबकि मोहर प्राप्त होता है किससे? ये भी अंगोरा नस्ल की एक बकरी होती अंगोरा, इससे प्राप्त होता है मोहेर प्राप्त होता है। ठीक है, तो आज की क्लास गाइज यहीं तक। I hope आपको क्लास बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर क्लास वास्तविक आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है, और सबसे बड़ी यह बात है कि ये सारे प्रीवियस ईयर के प्रश्न हैं जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं, तो बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं आपके आगामी एग्जाम में आने के, इसलिए इन प्रश्नों को अच्छे से आप याद कर लेंगे। और बस आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, बस नए फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और ये ज़रूर बताएं कमेंट में कि आज पशुपालन की पहली क्लास थी, आपको क्लास कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching.